So hey guys welcome to my channel. So guys आज की वीडियो में बात करने वाले हैं हम कि how to create a password protected zip file with the help of WinRAR software. WinRAR software की हेल्प से हम एक Password Protected File कैसे क्रिएट कर सकते हैं, Zip File हो या RAR file हो, कैसे क्रिएट करनी है। सिंपल वही मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ। यहाँ पर एक फोल्डर क्रिएट है, स्क्रीन पर आपको शो हो रहा होगा, इस पर आपने क्लिक करना है राइट और आना है ऑप्शन Add to archive पर। जैसे आप Add to archive पर आएंगे आपको बाकी ऑप्शन पता है। जिन्हें अभी तक प्रीवियस वीडियो को वॉच नहीं किया है कि WinRAR actual में होता क्या है, कैसे इंस्टॉल करना है, उसकी हेल्प से Zip File कैसे क्रिएट होती है, तो डिस्क्रिप्शन में वीडियोस के लिंक दिए हुए हैं, उनको वॉच कर लीजिए। सेवन ZIP भी एक अल्टरनेटिव है WinRAR का, उसको भी आप देख सकते हैं, उसकी हेल्प से भी आप Zip files create कर सकते हैं। ठीक है, तो इसका मैं एग्जांपल जो है नेम चेंज कर रहा हूँ वन टू थ्री। ठीक है, अभी क्रिएट कर रही हैं RAR file, वो भी प्रोटेक्टेड। ठीक है, सिंपल आपने RAR पर क्लिक किया हुआ है, यहाँ पर राइट साइड में चेक कीजिए, यहाँ पर लिखा हुआ है Set Password। तो आपने क्या करना है, Set Password पर क्लिक करना है। अब Password मतलब क्या है, अगर आपने किसी के पास Zip File सेंड की है और अगर वो उसको एक्सट्रैक्ट करेगा तो उसके पास Password का ऑप्शन आएगा। जब तक वो Password उसके अंदर फिल नहीं करेगा तब तक वो चेक नहीं कर सकता कि उसके अंदर फाइल क्या है। ठीक है, अदर यूज़ क्या है इसका कि मान लीजिए आपने अपने लैपटॉप में ही कोई डाटा रख रखा है, पर्सनल डाटा है आपका, आप उसकी Zip File बना लीजिए और उसका Password सेट कर दीजिए। ठीक है, कोई अदर मेंबर आपका लैपटॉप ओपन करेगा तो वो उस फाइल्स को चेक नहीं कर सकता क्योंकि Password उसका आपको पता है। ठीक है, तो ये आपका सही यूज़ कीजिएगा, इसका गलत यूज़ नहीं करना। ओके, तो इसका Password आप यहाँ पे एंटर कर लीजिए। मैं Password दे रहा हूँ वन टू थ्री, एंटर Password और then re enter password one two three. ये सेट करने के बाद आपने सिंपल करना है, OK पर क्लिक करना है। आपका Password लग चुका है। अब आपने करना है अगेन OK पर क्लिक कीजिएगा, आपकी जो है RAR file create हो चुकी है। अब अगर आप इसको एक्सट्रैक्ट करेंगे तो एक्सट्रैक्ट करते ही आपके पास ऑप्शन आएगा। देखो यहाँ पर प्रोसेसिंग यहाँ पर रुक चुकी है क्योंकि ऑप्शन आ गया है Password का। तो आपने यहाँ पर Password देना है वन टू थ्री, Password देंगे, OK करेंगे, प्रोसेसिंग शुरू होगी और आपका जो है फोल्डर एक्सट्रैक्ट हो जाएगा। ठीक है, साइज़ का चेक कर लीजिए, साइज़ में इतना फ़र्क नहीं पड़ने वाला। ठीक है, साइज़ वही रहेगा, बट क्या होगा आपकी फाइल्स पर एक Password लग जाएगा प्रोटेक्टेड हो जाएगी फ़ाइल आपकी, कोई इसको यूज़ नहीं कर सकता, ठीक है। सिमिलरली अगर आपको क्रिएट करनी है Zip File, Zip File पर लगाना है Password, तो वही प्रोसेस है। आर ए आर की जगह ZIP पर क्लिक कीजिए, Set Password लीजिए 245 और यहाँ पर दीजिए री एंटर 245, OK पर क्लिक कीजिए, देन OK. तो आपकी यहाँ पर Zip File क्रिएट हो चुकी है। इसको अगर आप एक्सट्रैक्ट करेंगे तो Password पूछेगा, 245 Password देंगे, OK करेंगे तो आपकी ये फ़ाइल जो है एक्सट्रैक्ट हो जाएगी, ठीक है। वेट, हो ही नहीं लग रहा, दोबारा से करते हैं। पहले मैं फ़ाइल्स को डिलीट कर देता हूँ क्योंकि एक्सट्रैक्ट करने में वो शायद नेम ले रहा है। तो यहाँ पर मैं इसको एक्सट्रैक्ट टू पे क्लिक करूँगा और okay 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 okay, just wait, just wait, इसका नेम चेंज करते हैं 1 2। अब इसको मैं Zip File को यहाँ पर एक्सट्रैक्ट करूँगा, एक्सट्रैक्ट एग्जांपल 245, तो मेरी फाइल्स एक्सट्रैक्ट होंगी। वो प्रॉब्लम क्या हो रही थी, रीनेम जो था वो सेम था, जो नेम था फाइल्स का वो सेम था, तो रिप्लेस हो रही थी, तो आपको विजिबल नहीं हो रहा होगा प्रॉपर। तो ये मेरी फ़ाइल जो है यहाँ पर एग्जाम्पल वाली भी प्रोटेक्टेड हो चुकी थी, ठीक है। तो आप इस तरह से आप अपनी फ़ाइल्स को, डाटा को प्रोटेक्टेड कर सकते हो, ठीक है। बहुत ही इजी प्रोसेस है, ओके। बाकी इसके अंदर और ऑप्शंस भी हैं, अगर आप उनके बारे में सीखना चाहते हैं, अगर आपको कोई चीज़ समझनी है तो आप कमेंट सेक्शन में आप कमेंट भी कर सकते हैं। तो ये हमारे टॉपिक्स था जिसे हमने डिस्कस किया है कि WinRAR files हो या Zip Files हो, उनको हम Password Protected कैसे कर सकते हैं, ठीक है। होप सो आपको समझ आ गया होगा। सेवन ZIP का कॉन्सेप्ट आपको समझ आ गया होगा और आर ए आर वाला जो कॉन्सेप्ट है WinRAR, वो भी आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। अगर और भी कोई आपका डाउट रहता है और ऑप्शंस के बारे में आपने सीखना है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं और टॉपिक्स पर भी इनके ऊपर डिटेल में वीडियो आपको मिल जाएगा, ठीक है। और अगर डाउट है आपका तो आप अपना इंस्टाग्राम पर ज्वाइन हो जाइए मेरे साथ, वहाँ पर भी आप मुझसे डाउट क्लियर कर सकते हैं। So that's it for this video. I will see you in next video. Bye bye.